Hello guys and welcome back to Apna College. This is the web development course और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्क्रिप्ट लोडिंग स्ट्रेटजीज के बारे में। तो बेसिकली यार जब भी आप JavaScript को किसी भी वेब पेज के अंदर लिखोगे तो वो लोड कैसे हो रहा है ये भी देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अलग अलग तरीकों से आप इसको लोड कर सकते हो और क्या चीज़ पहले लोड होगी क्या बाद में लोड होगी, तो वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के लेट्स गेट स्टार्टेड. अब स्क्रिप्ट लोडिंग स्ट्रेटजीज को देखने से पहले हम ये देख लेते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ आती है। तो आपको मैंने एचटीएमएल के वीडियो में बताया था कि एचटीएमएल हमेशा लाइन बाय लाइन रन करता है, ठीक है। तो मान लो आपने एचटीएमएल के कुछ एलिमेंट्स को मैनिपुलेट करने के लिए कुछ JavaScript का कोड लिखा है। अब इस कोड को आपने एचटीएमएल के पेज के बीच में अगर लिख दिया तो वो एलिमेंट रेंडर होने से पहले ही JavaScript उसको मैनिपुलेट करने लग जाएगा और क्योंकि वो रेंडर नहीं हुआ है तो वो मैनिपुलेट भी नहीं हो सकता है और इस वजह से आपको नीचे कॉन्सोल में एक एरर दिख जाएगी। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। हम कोड सही तरीके से तो लिख रहे हैं लेकिन उसको सही जगह पे नहीं रख रहे हैं, इस वजह से हमको यहाँ पे एरर दिख रही है। तो ये चीज समझनी बहुत जरूरी है कि कहाँ पे आपका कोड रखना है आपको और कहाँ पे नहीं रखना है। और यही एक वजह थी जिसके लिए मैंने आपको बोला था कि JavaScript को आप हमेशा सबसे नीचे लिख रहे होंगे, क्योंकि आपके एलिमेंट्स पहले रेंडर हो जाने चाहिए फिर आपकी JavaScript चलनी चाहिए। अब इसको करने का एक और तरीका है, तो यहाँ पे आप एक इवेंट लिसनर का यूज कर सकते हो जिसका नाम है डॉम कंटेंट लोडेड। तो इससे क्या होगा, जैसे ही आपका कंटेंट लोड होगा उसके बाद में ये फंक्शन चलेगा जिसमें आप अपना JavaScript का कोड लिखोगे। तो इससे एरर्स अवॉइड होएगी क्योंकि आपका डॉक्यूमेंट मॉडल सबसे पहले लोड होगा और फिर आपका JavaScript का कोड रन करेगा। और इसी वजह से यार फिर इस स्क्रिप्ट टैग को आप कहीं पे भी बीच में भी डाल सकते हो क्योंकि आपने इस इवेंट लिसनर को यूज़ किया है और वो मेक श्योर करेगा कि डॉम आपका लोड हो जाना चाहिए। और अगर आप कोई एक्सटर्नल JavaScript का यूज़ कर रहे हो, मतलब आप कोई नई फाइल बना रहे हो, तो उसको भी आपको सबसे नीचे लिखना होता है। लेकिन अगर आप उसको ऊपर लिखना चाहो तो एक एट्रीब्यूट का यूज़ कर सकते हो जिसका नाम है डिफर। तो डिफर से क्या होता है, तो बेसिकली आपका एचटीएमएल और सीएसएस का कोड लोड होने के बाद में ही वो स्क्रिप्ट जेएस वाली फाइल डाउनलोड होगी और फिर वो लोड होगी, ठीक है, समझ रहे हो। और ये चीज़ ध्यान रखना, ये एट्रीब्यूट तभी काम करता है जब आप सोर्स फाइल दे रहे हो, ये आपके उस इवेंट लिसनर को रिप्लेस नहीं कर सकता, ठीक है ना। तो ये सिर्फ एक्सटर्नल JavaScript को जब आप लिख रहे होंगे तभी इसको यूज करना। अब डिफर एट्रीब्यूट के जैसे के जैसे एक और एट्रीब्यूट है जिसका नाम है एसिंक। अब एसिंक का हम यूज तब करते हैं जब हमें अपनी JavaScript की फाइल्स को लोड करना हो बिना बाकी के पेज को ब्लॉक किए। तो मतलब आपका डॉम अगर लोड हो रहा है और आपको साथ में ही आपकी JavaScript की फाइल को लोड करना है तो आप स्क्रिप्ट टैग में एसिंक एट्रीब्यूट का यूज कर सकते हो। तो अब जैसे ही आपका पेज लोड हो रहा होगा और आपने मान लो तीन स्क्रिप्ट टैग का यूज़ किया है, तो ये तीनों एक साथ डाउनलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी और जैसे ये डाउनलोड होगी तो ये बिना किसी ऑर्डर को चेक ये ऑटोमेटिकली रन कर जाएगी। लेकिन डिफर में ऐसा नहीं होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, डिफर के अंदर अपना ऑर्डर जो होगा स्क्रिप्ट टैग का वो मैटर करेगा। तो जो भी स्क्रिप्ट टैग आपने ऊपर लिखा है वो चीज़ पहले एग्जीक्यूट होगी और उसके बाद में उसके बाद वाली चीज़ एग्जीक्यूट होगी। तो पिछला वाला जो भी हमारा स्क्रिप्ट टैग होगा वो तब तक के लिए ब्लॉक्ड रहेगा। तो कुल मिला के यार यहाँ पे बात यह है कि एसिंक और डिफर का हम यूज़ करके अपनी जो स्क्रिप्ट टैग है उसकी फाइल को बता रहे हैं कि कैसे उसको डाउनलोड होना है और रन करना है, ठीक है। तो एसिंक का हम तब यूज़ कर रहे हैं जब हमारी कोई भी दूसरी स्क्रिप्ट ब्लॉक नहीं है और इंडिपेंडेंटली वो वर्क कर रही है, उसमें कोई डिपेंडेंसी ना हो, तो आप एसिंक का यूज़ कर सकते हो क्योंकि उसके अंदर जो ऑर्डर होगा वो मैटर नहीं करता है। और डिफर का हम तब यूज़ कर रहे होंगे जब हमारे दूसरी स्क्रिप्ट पे हमारी ये वाली स्क्रिप्ट डिपेंडेंट हो या फिर डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल पे हमारी स्क्रिप्ट अगर डिपेंडेंट हो, तो हमको ये देखना होगा कि पहले वो सारी चीज़ें पार्स हो जाए, रेंडर हो जाए और उसके बाद में जहां हमने डिफर लगाया है वो वाली स्क्रिप्ट रन करेगी ऑर्डर को देखते हुए। तो बस यार मैंने आपको बता दिया कुछ दो तीन तरह की स्ट्रेटजीज जिसमें आप अलग-अलग टाइप से आपकी स्क्रिप्ट को लोड करवा सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए see ya, have a great day and I will catch you up in the next one.